लेटेस्ट अपडेट्स के लिए दबाना न भूलें बेल आइकन और सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल।
चलिए आपको सीधे ले चलते हैं हमारे संवाददाता विकास के पास एक बार फिर से, जिनके साथ दो विधायक मौजूद हैं। Over to you Vikas.
हाँ बिल्कुल, देखिए अमित, जिस तरह से मैंने आपको पहले भी बताया, BJP जो है वो इस BUDGET को ऐतिहासिक बता रही है। हमारे साथ इस समय भाजपा के विधायक जो हैं मौजूद हैं। सर, किस तरह से देखते हैं आप इस BUDGET को? कई तरह की खामियां जो है विपक्ष लगातार इस पर उठा रहा है, कह रहा है कि BUDGET जो है निराधार है, आम जनता को कोई फ़ायदा नहीं है, जनता के साथ धोखा है। आप कैसे देखते हैं?
विपक्ष का काम तो खामियां निकालना होता है। अगर BUDGET में सरकार टैक्स लगाती तो भी उन्होंने खामियां निकालनी थी। आज BUDGET में सरकार ने मजदूर गरीब का ख्याल रखा है, किसान का ख्याल रखा है और सबकी बढ़ोतरी की है। और यहाँ तक कि सरकार ने कोई भी अतिरिक्त टैक्स जनता के ऊपर नहीं लगाया है। परंतु विपक्ष इस अवस्था में है कि सरकार एक वर्ष पूरे हो गए, पिछला BUDGET भी आया, नया BUDGET भी आ गया और सरकार को घेरने की कोशिश भी कर रहे हैं, परंतु उनको कोई चीज़ नहीं मिल रही और निराधार बातें करके विपक्ष के नेता ने आज पूरा दिन में जब अपना भाषण दिया तो कोई ज़्यादा मुद्दों पर बात नहीं कर सके, बस उन्हीं की बातों को घुमाते रहे। पर मैं आपको ये दावे के साथ कह सकता हूँ कि हिमाचल की जनता ने जयराम ठाकुर जी के ऊपर जो विश्वास किया है और जयराम ठाकुर जी ने जो जनता के लिए विकास की गंगा बहाने की बात की थी, और जयराम ठाकुर जब सरकार में एक वर्ष पहले आए थे और उन्होंने जो योजना चलाई थी वो धरती पर उतरी हैं। आज जनमंच की सबसे ज़्यादा पीड़ा विपक्ष को है और उस जनमंच में आम गरीब आदमी का काम हो रहा है। लोकतंत्र का की प्रक्रिया को जिंदा रखा है। एक व्यक्ति उठकर अधिकारियों के सामने बात करता है कि मेरा ये काम इन्होंने नहीं किया और अधिकारी उसको करने के लिए दस दिन का समय देता है। ये किस सरकार ने आज तक किया?
चलिए, सवाल तो कई तरह के हैं सर, आपसे फिर भी बात करेंगे। आ, हमारे साथ जिला मंडी से ही बल के विधायक हैं। आ, सर, आपसे सीधा सवाल कि ये कहा जा रहा है कि सारे का सारा पैसा जो ब्रिक्स से आया 680 करोड़ के करीब आया, उसमें से 250 करोड़ जो है वो सीधा जिला मंडी को दे दिया गया। किस तरह से देखते हैं इस बयान को आप विपक्ष के?
मेरा तो ऐसा कहना है कि जो विपक्षी आरोप हैं वो बिल्कुल निराधार है, क्योंकि विपक्ष का काम है लोगों को गुमराह करना, लेकिन माननीय मुख्यमंत्री और माननीय जो हमारे सिंचाई मंत्री हैं महेंद्र सिंह ठाकुर, उन्होंने कभी इस प्रदेश के लिए और इस जिले के लिए ऐसा कभी नहीं किया। जहाँ तक वृक्ष की बात है, हर क्षेत्र को उन्होंने प्राथमिकता दी है। मेरे क्षेत्र में भी चौतालीस करोड़ रुपए की जो उठाऊ पेयजल योजना है, जिससे जी हमारा जो ऊपरी क्षेत्र है बलका, रवालसर, बटान, दुर्गापुर और हलियातर, जो हमारे पहाड़ी क्षेत्र है, उस क्षेत्र के लिए पानी के पीने की बहुत कठिनाई होती थी। वहाँ लोगों की इतनी असुविधा होती थी कि लोगों को चार चार दिन के लिए पानी का वेट करना पड़ता था। आज माननीय मुख्यमंत्री ने हमारे क्षेत्र के लिए जो ऊपरी क्षेत्र है उसके लिए बहुत बड़ी बड़ी स्कीम जो पीने के पानी के लिए है, मैं माननीय मुख्यमंत्री का धन्यवादी हूँ। माननीय महेंद्र सिंह ठाकुर का बहुत बहुत आभार प्रकट करता हूँ कि उन्होंने इस सोच को बदला और बदले की भावना से ना करते हुए उन्होंने सबके साथ सबका विकास की बात कही है।
सड़कों की ही अगर बात करें, क्योंकि काफ़ी दुर्गम क्षेत्र है जो आपके VIDHANSABHA क्षेत्र में आता है, कई तरह की दिक्कतें हैं, लोगों को मजबूरी में जीना पड़ रहा है, ये तमाम चीज़ें हैं। सर, आपको क्या लगता है BUDGET में कुछ राहत मिली है क्या? पिछली बार की अगर बात करें, जो पिछला BUDGET था उनमें जो जो नई योजनाएं थी, क्या उनको अमली जामा पहना पाए हैं मुख्यमंत्री, या फिर अब की अगर बात करें तो BUDGET में क्या प्रावधान है आपके क्षेत्र में?
मेरा तो मानना है कि माननीय मुख्यमंत्री के पास सड़कों का विभाग है और उन्होंने जो मेरे बल में सड़कों के लिए निर्माण के लिए चाहे पक्की करने के लिए जो BUDGET का प्रावधान किया है, शायद ही कभी प्रदेश की सरकार ने पहले किया हो। मैं चाहता हूं कि जो मेरी बल की सड़कें आज भी चकाचक है और जो और बढ़ने वाली है उनको भी माननीय मुख्यमंत्री ने सैंतीस करोड़ का BUDGET बल में किया है। मैं माननीय मुख्यमंत्री का बहुत आभार करता हूं, धन्यवादी हूं। और उन्होंने अनेकों स्कीमें जो है, चाहे वो हिमाचल गृहिणी योजना है, हमारे HIMACHAL PARDESH में पौने दो लाख के लगभग हमारी जो हिमाचल की गृहिणी योजना है, जिनको गैस चूल्हा प्रदान किया जाएगा। हमारी बहनें जो है धुएं से ग्रस्त होती थी, आज उन, उन धुएं से जो है हटा दिया जाएगा, उनकी जो बीमारी है वो दूर होगी। मैं माननीय मुख्यमंत्री का बहुत आभार प्रकट करता हूँ कि उन्होंने इस सोच को बदला और हमारी माता और बहनों को जो है अच्छा वातावरण, अच्छा खाना पकाने के लिए गैस सुविधा प्रदान की है।
आपसे सवाल, आप गगरेट से विधायक हैं, किस तरह से देखते हैं आप साठ हज़ार करोड़ का जो अभी कर्जा जो है हिमाचल के ऊपर चल रहा है, ऐसे में विपक्ष ये कह रहा है कि कर्जा जो है वो लगातार आगे की तरफ बढ़ रहा है, कम नहीं हो रहा है, क्या ऐसे में विकास जो है वो किस तरह से हो पाएगा हिमाचल का, क्या देखते हैं आप, कैसे देखते हैं?
HIMACHAL PARDESH छोटा सा प्रदेश है और केंद्र पर निर्धारित है, और यहाँ CONGRESS की सरकार छः बार बनी और उन्होंने छः बार ही कर्जा लिया, और ये पता है उनको कि कर्जे के बिना हिमाचल नहीं चल सकता। हिमाचल के साधन कम है और इन साधनों को दूर करने के लिए अगर किसी ने प्रयास किया था तो माननीय शांता कुमार जी ने रॉयल्टी के मुद्दे पर दिल्ली की सरकार को घेरा था। उस वक्त भी रॉयल्टी की मुद्दा बहुत गंभीर मुद्दा था, बिजली के ऊपर रॉयल्टी लेने का था। तो हमारी सरकारों में जब जब मुख्यमंत्री आए हैं कोशिश की है कि साधन बढ़े सरकार के, परंतु ये कर्जा लेने की बात तो सारी सरकारें करती आ रही हैं। मतलब तो जनता को विकास देना है, कर्जे के ऊपर इसके ऊपर तो तब हम बोल सकते हैं कि पिछली किसी सरकार ने ना लिया हो।
चलिए, हमसे बातचीत करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। आ, तो अमित।
ये BJP का कहना है साफ तौर पर कहीं ना कहीं जिस तरह से कर्ज जो है वो लगातार HIMACHAL PARDESH में जो सरकारें हैं वो लेती रही हैं और आगे भी लेना पड़ेगा, लेकिन सवाल यहाँ यही है कि क्या आने वाले समय में जो कर्ज है उसको कम किया जा पाएगा, तो विकास किस तरह से जो है वो HIMACHAL PARDESH में होगा, ये देखना होगा। अमित।
बहुत शुक्रिया आपका विकास, इस तमाम जानकारी और बातचीत के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
लेटेस्ट अपडेट्स के लिए दबाना न भूलें बेल आइकन और सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल।